नमस्कार दोस्तों, वेद Astro चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम जो महत्वपूर्ण बात करेंगे वह इस प्रकार है। घर में किसी व्यक्ति की मृत्यु होती है तो घर में उनके फोटो लगा देते हैं और उसमें एक फूल माला डाल देते हैं, क्योंकि हिंदू धर्म के मुताबिक हिंदू सिर्फ आत्मा की पूजा करते हैं, शरीर की नहीं, इसलिए शरीर का दाह संस्कार कर दिया जाता है। इसलिए अगर भगवान को घर में मरे हुए व्यक्ति का अंतिम संस्कार करने के बाद उस व्यक्ति की अपनी यादों को संजोए रखने के लिए उसकी फोटो को हम दीवार पर लगाते हैं, ऐसा करना क्या शुभ है या अशुभ है? अगर हमें अपने परिवारजनों में हुई मृत्यु की फोटो लगानी चाहिए तो कहां पर लगानी चाहिए, किस दिशा में लगानी चाहिए? हिंदू धर्म के अनुसार जब इंसान मरता है तो उसकी आत्मा उसका शरीर छोड़कर दूसरे के शरीर में चली जाती है, क्योंकि हिंदू धर्म के मुताबिक हिंदू सिर्फ आत्मा की पूजा करते हैं, शरीर की नहीं, इसलिए शरीर का दाह संस्कार कर दिया जाता है। इसलिए अगर भगवान के साथ मृत व्यक्ति की पूजा होती है तो उसे भगवान की निंदा ही माना जाता है। दोस्तों, मैं एक बहुत प्यारा श्लोक लिखता हूँ यहाँ पर। जातो येन जातेन याति वंशः समुन्नतिं परिवर्तिनी संसारे मृतः को वा न जायते। अर्थात कहने का मतलब यह है कि संसार में जन्म मरण का चक्र चलता ही रहता है, लेकिन जन्म लेना उसका सफल है जिसके जन्म से कुल की उन्नति हो। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे अनुरोध है कि हमारी प्रस्तुति आपको पसंद आती है तो वीडियो को अभी लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर ले। अब वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। मित्रों, आपने हमेशा ही अपने पितरों की फोटो अपने घर में लगी हुई जरूर देखी होगी, और केवल फोटो ही नहीं, कई लोग तो ऐसे भी होते हैं जो उनसे जुड़ी छोटी छोटी चीजों को भी निशाने के तौर पर संभाल कर रखते हैं। लेकिन क्या आपने कभी यह सोचा है कि आपका ऐसा करना सही है या गलत? लोग इस प्रश्न का जवाब ढूंढते रहते हैं कि घर में मृत परिजन की फोटो लगानी चाहिए या फिर नहीं, लेकिन यह जानना बहुत जरूरी है कि इस विषय में हमारे धर्मशास्त्र क्या कहते हैं। मृत परिजनों के फोटो हमें घर में लगाना चाहिए या नहीं, और अगर लगाना चाहिए तो उसे कहाँ लगाना अच्छा रहेगा, और गलत स्थान पर फोटो लगाने से आपको क्या क्या परेशानियां झेलनी पड़ सकती है। मित्रों, लोग पितृपक्ष के दौरान अपने पितरों की आराधना करते हैं। हालांकि कई बार जाने अनजाने में हमसे ऐसी गलतियां हो जाती है जिससे हमें लाभ की जगह हानि भोगनी पड़ती है।
कई बार आपने देखा होगा कि जब भी घर में किसी व्यक्ति की मृत्यु होती है तो घर में उनके फोटो लगा देते हैं और उसमें एक फूल माला डाल देते हैं। लेकिन क्या आपको मालूम है कि इन फोटो को कहाँ और कैसे लगाना चाहिए? क्योंकि शास्त्रों में इसका भी एक नियम बताया गया है। अगर आप अनुचित स्थान पर मृत परिजन की फोटो लगाते हैं तो उसे आपको हानि हो सकती है। मित्रों, कई लोग ऐसे भी होते हैं जो मृत परिजन के फोटो घर के मंदिर या फिर देवी देवता के साथ लगा देते हैं, जो कि ऐसा करना बहुत गलत माना जाता है। इससे आपको लाभ की जगह हानि का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि देवी या देवता पितरों से बढ़कर होते हैं और ऐसा करना देवदोष की श्रेणी में आता है। मरने वाले लोगों की फोटो घर के मध्य भाग में बिल्कुल भी नहीं लगाना चाहिए। इससे आपका मान सम्मान कम होने लगता है। इसके अलावा पश्चिम या दक्षिण की दीवारों पर भी आपको मृत परिजनों की फोटो नहीं लगानी चाहिए। इससे धन संबंधित समस्याओं का सामना करना पड़ता है। पितरों की फोटो घर में एक से अधिक स्थानों पर नहीं लगानी चाहिए। ऐसा करने से घर में तनाव की स्थिति पैदा होती है। इसके अलावा पितरों की तस्वीर का लटकना या झूलना भी सही नहीं माना जाता। मरने वाले लोगों की फोटो जीवित लोगों के साथ कभी भी नहीं लगानी चाहिए। इससे स्वभाव में नकारात्मकता का संचार होने लगता है। मृत परिजन के फोटो को शयन कक्ष और रसोई कक्ष में भी लगाने से बचना चाहिए। इससे पूर्वजों का अपमान होता है और घर में हमेशा अशांति का माहौल बना रहता है। अब आपके मन में यह प्रश्न जरूर उठ रहा होगा कि मृत परिजनों के फोटो को कहाँ लगाना चाहिए, तो आइए उसे भी जान लेते हैं। वास्तुशास्त्र के अनुसार अगर घर में पूजा पाठ का स्थान उत्तर पूर्व में है तो पितरों के फोटो को पूर्व में लगाया जा सकता है। वहीं अगर पूजा स्थान पूर्व दिशा की ओर है तो फोटो को आप ईशान कोण में लगा सकते हैं। अगर पूजा घर के अलावा किसी कमरे में पूर्वजों की तस्वीर लगा रहे हैं तो उत्तर दिशा की दीवार पर आपको उनकी फोटो लगानी चाहिए, जिससे पूर्वजों का चेहरा दक्षिण की ओर रहे। यहाँ मृत परिजनों की फोटो लगाने का सबसे अच्छा स्थान माना जाता है।
पूर्वजों की फोटो घर के किसी एक ही स्थान पर लगाने चाहिए। वह स्थान ऐसा होना चाहिए जो दिशा दोष से मुक्त हो। जब भी आप मृत परिजनों की फोटो अपने घर में लगाएं तो फोटो के नीचे किसी भी लकड़ी के गट्टे का उपयोग जरूर करें, जिससे फोटो लटका या फिर झूलता हुआ दिखाई ना दे। मित्रों, घर के पूर्वजों की फोटो केवल आपको देखने के लिए है, किसी दूसरे के लिए नहीं, इसीलिए आपको उसे ऐसे स्थान पर ही लगाने चाहिए जहां पर किसी अतिथि की नजर ना पड़े और आप भी उन्हें प्रतिदिन ना देखें तो यह आपके लिए अच्छा है। हालांकि आपकी भावनाएं उनसे जुड़ी हुई हैं, लेकिन उन्हें प्रतिदिन याद करने से आपके भविष्य पर इसका बुरा असर पड़ सकता है। मित्रों, यह भी माना जाता है कि हर समय पूर्वजों को याद करते रहने से मन में उदासी और निराशा की भावना उत्पन्न होने लगते हैं, जिससे किसी भी काम में पूरा फोकस नहीं हो पाता। अगर आप अपने पितरों की तस्वीर को अनुकूल स्थान इतना उत्पन्न होने लगते हैं जिससे किसी भी काम में पूरा फोकस नहीं हो पाता। अगर आप अपने पितरों के तस्वीर को अनुकूल स्थान पर नहीं लगाते तो इससे आपको कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, जैसे मानसिक तनाव, व्यापार में हानि, परिश्रम करने के बावजूद भी फल की प्राप्ति ना हो, ना विवाह या फिर वैवाहिक जीवन में समस्या उत्पन्न होना। अगर आम भाषा में कहा जाए तो व्यक्ति और उसके पूरे परिवार को समस्याओं का सामना करना पड़ता है। पितृ दोष होने पर अनुकूल ग्रहों की स्थिति, गोचर दशाएं ठीक होने पर भी शुभ फल की प्राप्ति नहीं हो पाती। कितना भी पूजा पाठ, दान पुण्य और देवी की अर्चना की जाए फिर भी उनको उसका सही फल नहीं मिल पाता। माना जाता है कि हमारे ऊपर मुख्य रूप से 5 ऋण होते हैं: मातृ ऋण, पितृ ऋण, मनुष्य ऋण, देव ऋण और ऋषि ऋण। यहाँ ऋण नहीं चुकाने पर हमें निश्चित रूप से श्राप मिलता है। मित्रों, पितृदोष दो प्रकार से प्रभावित करते हैं: अधोगति वाले पितरों के कारण और ऊर्ध्वगति पितरों के कारण। उद्योग की वाले पितृ दोषों का कारण परिजनों द्वारा किया गया गलत आचरण, बेईमानी से कमाया गया धन और उसका गलत लोगों द्वारा उपभोग है और परिवार के किसी प्रियजन को बिना किसी कारण के कष्ट देने पर भी पुत्र क्रोधित हो जाते हैं और परिवार के सदस्यों को श्राप दे देते हैं और अपनी शक्ति से नकारात्मक फल देते हैं। ऊर्ध्वगति वाले पितृ सामान्यतः पितृ दोष उत्पन्न नहीं करते हैं।
लेकिन उनका किसी भी रूप में अपमान करने पर अथवा परिवार के पारंपरिक रीति रिवाजों का पालन नहीं करने पर वह पितृ दोष उत्पन्न करते हैं। कई बार आपने देखा होगा कि लोगों के जीवन में परेशानियां खत्म होने का नाम ही नहीं लेती। वह चाहे जितना भी समय और धन खर्च कर लें, लेकिन उनके कार्य में उन्हें सफलता नहीं मिल पाती। ऐसे लोगों की कुंडली में निश्चित रूप से पितृदोष ही होते हैं। यह दोष पीढ़ी दर पीढ़ी परेशानियां उत्पन्न करते रहते हैं। जब तक पितृदोष का विधि विधान से निवारण नहीं किया जाता, तब तक आने वाली पीढ़ियों को भी कष्ट देते रहते हैं। इस दोष के निवारण के लिए कुछ विशेष दिन और विशेष समय निर्धारित किए गए हैं, जिनमें इसका पूरा निवारण किया जाता है। श्राद्ध पक्ष ही एक ऐसा अवसर है जब पितृ दोष से मुक्ति पाई जा सकती है। इस दोष के निवारण के लिए शास्त्रों में नारायण बलि और नागबलि का विधान विस्तार पूर्वक बताया गया है, जिसे करने के बाद पितृदोष से मुक्ति पाया जा सकता है। अब प्रश्न यह भी उठता है कि हमें और तस्वीर कैसी लगानी चाहिए। घर की दीवारों पर तस्वीरें भी बोलती है। हमें अपने घर में तस्वीरें लगाने से पहले वास्तव में विचार करना चाहिए। जहां तक मेरा मन कहता है, हमारे घर में ऐसी तस्वीरें होनी चाहिए जिन्हें देखते ही मन खुशियों से भर जाए। हमें अपने घर में सुंदर फूलों की, बहते झरनों की, चहचहाते पक्षियों की, उदय होते सूर्य की या फिर खिलखिलाते सुंदर बच्चों की या फिर ऐसे मनोरम नृत्य करती मुद्राओं की जिन्हें देखकर मन मयूर बनके नाचने लगे। तस्वीरें कुछ कहते भी नहीं, अपना प्रभाव भी छोड़ दी है, घर में सकारात्मक ऊर्जा भी फैलाती है। चलिए आज की प्रस्तुति को समाप्त करते हैं और जल्द ही नई प्रस्तुति लेकर आएंगे। तब तक आप कमेंट बॉक्स में बताइए प्रस्तुति कैसी लगी। कमेंट में जय बजरंगबली अवश्य लिखें। धन्यवाद दोस्तों।